नमस्कार साथियों, स्वागत है Study Safar Tak के इस एपिसोड में। मैं हूं आपके साथ जितेंद्र कुमार और बात आज करने वाला हूं भारतीय जनता पार्टी, जो उनका नारा है अब की बार 370 पार और फिर अब की बार 400 पार, यानी NDA गठबंधन के लिए 400 पार और खुद के लिए बीजेपी के लिए 370 का टारगेट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सदन में भी कहा, लगातार रैलियों में बोल रहे हैं। और जिस हिसाब से पूरे देश भर के भीतर अलग अलग प्रोजेक्ट्स बांट रहे हैं, हर राज्य के भीतर हजारों करोड़ों की घोषणाएं हो रही है, इस बात से लगता है कि भारतीय जनता पार्टी पूरी ताकत से 370 के लिए 2024 की लोकसभा चुनाव लड़ रही है। लेकिन वास्तविकता क्या होता है, कई राज्य खास करके उत्तर प्रदेश, जहां पर से ये कहा जाता है ना कि दिल्ली के लिए चाबी निकलती है। जी हाँ, दिल्ली की राजधानी के सिंहासन पर बैठने की चाबी उत्तर प्रदेश से निकलती है। वहां की 80 लोकसभा की सीटें, और बीजेपी के नेता हमेशा बोलते हैं कि लोकसभा के भीतर हमारी गिनती 100 पार से ही शुरुआत होती है, यानी 80 उत्तर प्रदेश की लोकसभा की सीटें और 26 गुजरात की लोकसभा की सीटें 100 से ज्यादा होते हैं। और उन भाजपा नेताओं का कहना है इन दो राज्यों में हम 100 से ज्यादा सीटें लेकर के आते हैं। क्या उत्तर प्रदेश में 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सब कुछ ठीक चल रहा है? रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद उत्तर प्रदेश के भीतर कैसे उसी को तारा गया, कहाँ अब वहां पर जो है जो छोटे-छोटे बीजेपी NDA गठबंधन के घटक दल है उसके साथ सीट बंटवारे का भी जद्दोजहद भारतीय जनता पार्टी के भीतर चल रही थी। एक सौ पंचानवे की लिस्ट भी कल आ गई। इंडिया गठबंधन के भीतर सीट शेयरिंग की क्यों नहीं हुआ, आम आदमी पार्टी समाजवादी पार्टी क्यों लड़ रही है, इस तरह की खबरें तो लगातार चल रही है। लेकिन NDA गठबंधन के भीतर भी तो कुछ गड़बड़ है, खटपट तो है। अब उत्तर प्रदेश के लिए अब रामलला भी शायद भारतीय जनता पार्टी के लिए काम नहीं आ रहा है। तमाम वो योजनाएं, तमाम घोषणाएं जो काम गिनवाते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उन्हें भी पता है कि सच्चाई क्या है। इसके लिए अब एक एक सीट की मारामारी हो रही है ये 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर। जिस हिसाब से मुख्यमंत्री राज्यपाल से मिलकर के आते हैं, गवर्नर हाउस में भी हलचल मचती है। ये सारी खबरें जो है भारतीय जनता पार्टी के लिए निकलती है कि क्या योगी आदित्य योगी आदित्यनाथ जी का मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है और कुछ रीजनल पॉलिटिकल पार्टी को साधने का प्रयास किया जाएगा ताकि लोकसभा की सीटों के बंटवारे में वो अपना मुंह थोड़ा कम खोले। अब जो सारे नाम चर्चाएं में आते हैं उसमें होता है सुबह ओम प्रकाश राजभर का नाम आता है, इनको मंत्री बनाया जाए। राष्ट्रीय लोकदल जो अभी अभी NDA गठबंधन का हिस्सा बना है, हालांकि अब तक मुलाकात नहीं हो पाई है जयंत चौधरी साहब की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से, लेकिन उनके कोटे से राजपाल बलिया और प्रदीप चौधरी दोनों जाट मंत्री बन सकते हैं। जयंत चौधरी चाहते थे कि किसी भी हाल में एक आध दो मुस्लिम अगर कोई, अगर उसको रिकमेंड किया जाता उनके कोटे से, तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के भीतर जो मुस्लिम मतदाता है उसमें एक पॉजिटिव इंपैक्ट 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर पड़ेगा। लेकिन बीजेपी जो उनकी जो अपनी साथी कितने हैं, नहीं कितने सुनते हैं, इस किसी को कहने की जरूरत ही नहीं है। भारतीय जनता पार्टी अपने कोटे से दारा सिंह चौहान, आकाश सक्सेना, कई नाम ऐसे सामने आते हैं। राजभर ने बहुत क्लियर कहा कि पहले ने अपने सारे प्रोग्राम कैंसिल करके लखनऊ के भीतर आया, बाद में कहा अब तक मुझे कोई इंफॉर्मेशन, कोई खबर नहीं मिली, लेकिन प्रयास उधर भी जारी है। वहीं दूसरी ओर लोकसभा की सीटों का बंटवारा का जो फॉर्मूला सामने निकल करके आता है, खासकर उत्तर प्रदेश के भीतर, उसमें आरएलडी को जो जयंत चौधरी जो अभी अभी NDA गठबंधन को ज्वाइन किया, जो जब चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा दिया गया, तो चौधरी चरण सिंह को जब मिलता है तो जयंत चौधरी इमोशनल हो जाते हैं। तो चौधरी चरण सिंह को लगता है कि अब मुझे NDA गठबंधन में शामिल हो जाना चाहिए, हृदय परिवर्तन उनका हो गया। तो ऐसे में उनके दो सीटें आई, बागपत और बिजनौर की, वो सीटें मांगी है अपने कोटे के दो सीटें। ये अलग बात होती है कि साठ सीटें समाजवादी पार्टी उनको दे रहा था, लेकिन जयंत चौधरी को ये बात पता है कि उनका वजूद अब दो सीटों तक ही सिमट कर रह गया है, इसीलिए उन्होंने भी दो सीटें मांगी। लेकिन इसके भीतर भी एक पेच फंस जाता है कि वो बागपत और बिजनौर मांगते हैं। बागपत के लिए भारतीय जनता पार्टी तैयार है, लेकिन बिजनौर पर बात फंस जाती है, क्या उनकी कोई दूसरी और सीट मिल जाएगी या फिर बिजनौर मिल जाएगी, ये तो खैर समय की बात है। कनुप्रिया पटेल बीजेपी ये दो सीटें मांग रही है। अनुप्रिया पटेल का कहना है कि खासकर उनका जो डिमांड होता है, हम 2014 से लगातार जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ बने हुए हैं। जब पहले दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब सत्ता में आए तब से मोदी जी के साथ है। कई लोग आए, कई लोग गए, लेकिन आ, हमने जिस तरीका से साथ दिया है दो हज़ार चौदह, तो एक रॉयल्टी बोनस मिलना चाहिए। वो तो बारह सीटें की डिमांड कर रही थी और उनका कहना था कि बारह तो हमको मिलना चाहिए, लेकिन कम से कम पांच तो लेकर के ही रहेंगे। लेकिन उनके हिस्से भी दो सीटें ही आई, मिर्जापुर और रॉबर्टगंज, ये दो सीट देने की बात की जा रही है। वही दूसरी ओर संजय निषाद जो निषाद पार्टी से आते हैं, उनको खलीलाबाद की एक सीट मिल रही है। अब ऐसी चर्चाएं होती है, खबरें होती है, लेकिन ये अलग बात होती है कि संजय निषाद ने अक्टूबर 2023 के भीतर हाल ही में कुछ ही महीने, तीन चार महीने पहले ही इस बात की हुंकार भरा था उन्होंने कि उत्तर प्रदेश के भीतर सैंतीस लोकसभा सीटों के ऊपर हमारा वजूद है और सैंतीस सीटों के ऊपर हमारी तैयारी चल रही है। अब सैंतीस सीटों में से एक सीट, क्या वो इससे सहमत होंगे? राजभर साहब को उधर मंत्री पद तो मानिए, लेकिन जो सीट छोड़ी जाएगी उनके लिए वो गाजीपुर या घोसी की होगी।
वो उन्होंने भी तीन की डिमांड की, लेकिन एक सीट पर उनको जो है उससे संतुष्ट होना पड़ेगा। अगर ऐसे नहीं होते तो फिर NDA के कुनबा भी कहीं ना कहीं अंदरूनी उनके ऊपर जो एक कहते हैं ना अनइजीनेस है, वो लगातार झलकती हुई दिखती है। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश के भीतर जो अपना सर्वे करता है तो मोटे मोटे तौर पर उन्होंने पाया कि करीब चौंतीस सीट उनचालीस सीटें येलो जोन में रखा था, चौंतीस रेड जोन में, पूरे उत्तर प्रदेश पूरे में उन्नीस सीट ऐसी निकली जहां बहुत कमजोर स्थिति है भारतीय जनता पार्टी की। मतलब ये कह सकते हैं बहुत खराब स्थिति। एटा, बदायूं, आजमगढ़, संत कबीरनगर, मोहनलाल गंज, हरदोई का, बाराबंकी का, कुशीनगर का, सीतापुर का सीट, धौरहरा का सीट, प्रतापगढ़ और फर्रुखाबाद, बांदा, भदोही, अकबरपुर, आ, कहते हैं मिश्रिख फिरोजाबाद और हाथरस के, ये 19 लोकसभा की ऐसी सीटें हैं उत्तर प्रदेश के भीतर जहां पर भारतीय जनता पार्टी को लगता है, खुद नरेंद्र मोदी जी को लगता है कि उनकी स्थिति बहुत वहां पे कमजोर है। ये सीट टू सीट जो भारतीय जनता पार्टी जो काम करे वहां पे, ये मायने यहाँ पे ये होता है कि भारतीय जनता पार्टी को पता है कि इस बार 2024 के लोकसभा चुनाव में इनको गठबंधन की सरकार नहीं चलानी है, क्योंकि गठबंधन की सरकार चलाने की पीएम मोदी आदि नहीं है इसके। जब नरेंद्र मोदी गुजरात गए तो पूर्ण रूप से मेजोरिटी की सरकार थी, उसके बाद वो लगातार चुनाव पूर्ण रूप से मेजोरिटी में ही रहे हैं। किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के साथ लेकर के जब 2014 में लोकसभा चुनाव जीत करके आए तो खुद उनके पास अपनी मेजोरिटी थी, इसलिए NDA गठबंधन तो था, लेकिन सारे गठबंधन के जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज थे उनके जो है उनकी मर्जी पे थे, चलो चलो ठीक है, एहसान है भारतीय जनता पार्टी के, हमें कुछ दिया जा रहा है, हमें कुछ मिल रहा है। फिर 2019 के लोकसभा चुनाव में 300 पार का जब आंकड़ा गया तो भारतीय जनता पार्टी कुछ मांगने की स्थिति में नहीं रहे, जो मिला तो ठीक है, जो नहीं मिला तो ठीक है, इस मुद्रा में रहे। लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में पेच कुछ फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। ये मामला जो फंसता हुआ दिखाई दे रहा है, ये बिहार, बंगाल और महाराष्ट्र जो बार बार जिक्र कर रहे हैं, इन तीन राज्यों के भीतर और खास करके कर्नाटक जहां पर भारतीय जनता पार्टी ने स्वीप कर दिया था, वहां पर स्थिति भारतीय जनता पार्टी की बहुत कमजोर हो गई है। तो इन सारे राज्यों में जो भारतीय जनता पार्टी का जो सीटें कम हो गई उसका भरपाई वो कहां से करेंगे, ये बात तो कहना मुश्किल होगा। लेकिन जो तीन सौ सत्तर का जो नारा है वो है ही इसलिए कि 370 जब आएगी तो 270 कम से कम मिल जाएगी। दो सौ बहत्तर का आंकड़ा, वो जादुई आंकड़ा जो है उसके ऊपर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कि, किसी भी प्रकार से तय करेंगे कि वो अपने बलबूते पे वो रहेंगे, किसी की सुनने की जरूरत नहीं रहेगी। अगर उनका सर्वे भी 330, 35, 40 के आसपास में ही अटक जाता है, अब जाकर के जो खुद की उनकी जो सीट है जहां पर मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, जहां उनका किसी के साथ गठबंधन नहीं करना है, वहां पर भी जितने भी सीटें जो है अनाउंसमेंट की जा रही है उसके भीतर हर रात चर्चाएं हो रही है। आपने एक बात और सुन लिया होगा कि जेपी नड्डा, प्रधानमंत्री अमित शाह रात के साढ़े ग्यारह बारह बजे तक वहां रहे, निकले। बाकी नेताओं के साथ जब मीटिंग हुई तो तीन चार बजे भोर तक मीटिंग चली, क्योंकि एक एक सीट पे दावेदारी हुई, एक एक सीट पे बातें चले, कई कई टिकट कट रही है, खबरें ये भी चलती है। और टिकट कटना खबर उन लोगों के लिए होती है जिनके टिकट कटते हैं, लेकिन पीएम नरेंद्र मोदी जी के लिए जो स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग होती है, जो उनकी राजनीतिक कौशल होती है, वो वही होता है। वो उनका हमेशा कहना है एंटी इनकम्बेंसी के नाम पे सरकारें जाती है, मैं प्रो इनकम्बेंसी वाला हूं। वो इसलिए ये बात कहते हैं क्योंकि वो तो सत्ता में बने रहते हैं और अपने जब गुजरात के भीतर थे तो उनको तो मुख्यमंत्री बने रहते थे। अमित शाह और जयंती बेन पटेल जैसे उनके जो सिपा सलार होते हैं वो सत्ता में बने रहते थे, और जो विधायक होते हैं उनका इस हिसाब से बन जाता था कि कहते हैं ना कि थोक में अगर विधायक को बदल दोगे, जो एंटी इनकम्बेंसी होती है वो उस विधायकों के साथ जुड़ जाती है और सरकार पाक साफ हो जाती है। यही मॉडल नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के भीतर एक समय ऐसा आया था कि सारे के सारे पार्षद, सभी पार्षदों का टिकट काट दिया था और सभी नए पार्षदों को टिकट दे दिया था। यही कहने में ये आ जाता है कि ये हम तो लाए थे, ये लाइक लोग लाएंगे, ये नालायक थे, लाइक लाइक मिलकर साथ में डेवलप करेंगे, विकास करेंगे। यही गुजरात में होता है, दिल्ली में यही हुआ। केंद्र की जब लोक चुनाव होंगे लोकसभा के भीतर तो उसके भीतर भी वही नरेंद्र मोदी, अमित शाह, गडकरी जी, आ, कहते हैं राजनाथ सिंह, ये सब लाइक लोग हैं। नालायक लोग तो वो होंगे जिनके टिकट कट जाएंगे, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने अच्छा काम किया, आप नालायक थे कि आप हार रहे हो। सवाल उठता है कि देश की जनता के पास अगर काम अच्छा किया होगा, अगर जनता को ये बात पता होगा विकास की जो बातें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं, वो एक एक बात अगर कहते हैं ना कि धरती वो धरातल पे एक एक व्यक्ति तक पहुंचा हो तो किसी को भी खड़ा कर दीजिए, चुनाव जीते, ये ब्रांड होता है। लेकिन सबको गारंटी की बात कहने वाले नरेंद्र मोदी जी को शायद अपनी ब्रांड की गारंटी नहीं है, इसीलिए अब जिताऊ उम्मीदवारों की लिस्ट सामने आ रही है। आ, फिल्म एक्टर्स को बुलाया जा रहा है, क्रिकेट प्लेयर्स को बुलाया जा रहा है, कई बड़े नाम चर्चाएं में है। जो अंत में जो एक सौ पंचानवे की लिस्ट जो आई है उसमें सब कुछ क्लियर हो गया है। और एक बात तय है, NDA गठबंधन के भीतर भले ही नरेंद्र मोदी जी ने 370 का आंकड़ा भारतीय जनता पार्टी के लिए रखा और सैंतीस NDA गठबंधन के लिए 30 सीटें और जो 400 पार का आंकड़ा दिए, लेकिन 30 सीटें इतने पार्टी में बंटने में काफी मारामारी है NDA गठबंधन के भीतर, वहां भी हड़कंप मचते हुए, घमासान होते हुए दिखाई पड़ता है। और कई बार डर के मारे लोग बोलते नहीं, जब भीतर भीतर जब विद्रोह होते हैं, अंदर अंदर जब एक दूसरे को जब काटते हैं तो पॉलिटिकल पार्टी को नुकसान होता है। जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के भीतर मंत्रिमंडल का विस्तार की चर्चा हो रही है, आ, टिकट के भीतर लोग नाराज हो रहे हैं टिकट बंटवारे के मामले के लेकर के, तो कहीं ना कहीं टिकट बंटवारे के मामले को लेकर के भारतीय जनता पार्टी इसके ऊपर कुछ ना कुछ उसे नुकसान उठाना पड़ेगा। और देखते रहिए नरेंद्र मोदी जी की पूरी 2024 के लोकसभा चुनाव की स्ट्रेटेजी हम आपके सामने शेयर करते रहेंगे। मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।